तो दोस्तों, आप लोगों ने मेरे पिछले वीडियो में देखा होगा कि मैंने इस तरीके की एक कमाल की gun बनाई थी, जिसको हमें कुछ इस तरीके से लोड करना होता है। और अगला दोस्तों, आप आप लोगों ने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखी तो मैं उस वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ पे जाकर के देख सकते हो मैंने इस gun को किस तरीके से बनाया, मैंने उस वीडियो में बताई है। तो दोस्तों, इसको चलाने के लिए सबसे पहले हमें इस तरीके से इसे लोड कर देना होता है और उसके बाद जो इस तरीके का जो दिवाली वाला जो रिंग कैप होता है उसको हमें इसके ऊपर यहाँ पे इस तरीके से सेट कर देते हैं। तो ये अभी हमारा जो रिंग कैप है वो सेट हो चुका है। और उसके बाद जो bamboo स्टिक होती है इस तरीके की वाली, इसको हमें gun के आगे इस तरीके से डाल देना होता है। और उसके बाद इसको हम छोटा मोटा टारगेट प्रैक्टिस कर सकते हैं और इस तरीके से चला सकते हैं। तो चलिए भी यहाँ पे मैं इसे इस बॉक्स पे आप लोग चला करके दिखा दे रहा हूँ। तो कुछ इस तरीके से हमें इसे चलाना होता है। और दोस्तों, अगर आप लोग देखना चाहते हो कि मैंने इस gun को किस तरीके से बनाया तो मैं इसकी फुल वीडियो की लिंक को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ पे जा कर के देख सकते हो। और दोस्तों, साथ ही साथ आप लोगों ने कुछ दिन पहले इस तरीके की एक वीडियो देखी होगी जिसमें कि मैंने बैटरी चलने वाली air gun बनाया था। फिलहाल से वो ये gun है, लेकिन इसकी बैटरी और कुछ पार्ट्स इसके मैंने निकाल दिए क्योंकि उसे मुझे दूसरे काम में लेना था। तो दोस्तों, उस वीडियो को मैंने कुछ उसमें कमियां थी जिस वजह से मैंने उसे डिलीट कर दिया था। फिलहाल से मैंने उसे फिर से री अपलोड किया हुआ है। और आप लोगों ने कुछ लोगों ने वो वीडियो देखी होगी, कुछ लोगों ने नहीं देखी होगी, इसीलिए मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को नोटिफिकेशन दे दे रहा हूँ ताकि जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा आप वहाँ पे जाकर के उसे फिर से देख सकते हैं। फिलहाल से यहाँ पे मैंने इस तरीके की gun बनाई थी जो कि बैटरी चलती थी और ये एक तरीके की air gun थी जो कि बहुत ही मस्त gun थी। तो मैं इस वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ पे जाकर के देख सकते हो। तो इस वाली gun की वीडियो और इस वाली gun की दोनों की वीडियो की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहाँ पर जा करके इन गन्स को देख सकते हो कि मैंने इन गन्स को किस तरीके से बनाया है। और मैं पहले ही बता दूं कि ये कोई बहुत ज़्यादा पावरफुल gun नहीं है, इसे मैंने सिर्फ खेलने के लिए बनाया है और ये छोटा मोटा टारगेट प्रैक्टिस करने के लिए मैंने इसे बनाया है। इसकी रेंज भी काफ़ी ज़्यादा दूर तक नहीं है, इसीलिए बहुत ज़्यादा खतरनाक gun नहीं है। तो दोस्तों, आप लोग प्लीज़ वीडियो को ज़रूर से देखना, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप इसे देख सकते हो।